हाय एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे class ninth Hindi sample paper जो कि हमारे स्कूल में आया था और ये सेशन एंडिंग का है। तो देख लीजिए, तीन घंटे का समय रहता है हमारा और अस्सी नंबर का पेपर है। सामान्य निर्देश है, ये केवल इसमें जो है केवल दो सेक्शन थे, खंड आ और खंड बा, केवल दो सेक्शन थे। तो देखिए खंड आ, अपठित गद्यांश, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट। अब जो है डबल स्क्रीन करके जो है इसको करते जाइए। क्वेश्चंस, स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन आता है, उसको करके ये वाले क्वेश्चन आप करते जाइए। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस आपको पैराग्राफ समझना है और आंसर देना है, और कोई आसान है नहीं, मतलब मुश्किल नहीं है इसमें कुछ, बहुत आसान आसान है। ठीक, यहाँ तक हो गया। अब देखिए, अब यहाँ पर एक और स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट लेके फिर यहाँ पे क्वेश्चन करिए। झांसी की रानी के ऊपर एक कविता दी गई है, इसमें आपको हो सकता है कुछ समझने में प्रॉब्लम हो। ओके, ये सब यहाँ पे दिया गया है, पाँच क्वेश्चन हैं। ये एक असर्शन रीज़न आ गया है, कथन आ और आ, आ, कथन ए और कारण आर को पढ़कर उपयुक्त विकल्प चुनिए। कथन आ, रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के सामने हार नहीं मानी और वह अंतिम समय तक लड़ी। कथन आर ओ कारण आर, रानी से भी अधिक हमें अब यह समाधि है प्यारी, इस पंक्ति से कथन ए की बात प्रमाणित होती है। तो इसका देख लीजिए, ये ऑप्शन दिए गए हैं। अब यहाँ पे प्रश्न तीन आ जाता है हम लोगों का, जो कि ग्रामर के रिलेटेड है। डबल स्क्रीन को आप, स्प्लिट स्क्रीन को आप हटा दीजिए और ऐसे खोल लीजिए। आमरण में मूल शब्द बताना है, वो उपसर्ग प्रत्यय वाला है। अभिशाप में उपसर्ग और मूल रूप, मूल शब्द बताना है। गर्वीला में प्रत्यय बताना है, प्रतिदिन में उपसर्ग बताना है, वैज्ञानिक में प्रत्यय बताना है। बहुत आसान आसान है। फिर यहाँ देख लीजिए, ये आपका समास वाला है, पंचवटी का समास, अव्ययभाव समास, ये सब बताना है। इनमें से केवल चार चार करने हैं आपको, अगर पांच ऑप्शन है तो चार करने हैं। ठीक, ये सब है हमारा कॉलम एक और दो को मि, मि, मिलान करना है। प्रश्न पाँच देख लीजिए, इसमें आपका अर्थ के आधार पर वाक्य भेद वाला है। देख लीजिए, शायद बारिश हो, सर्कस में अब शेर नहीं आए गए, तो बहुत आसान आसान है। ग्रामर का सेक्शन बहुत आसान था इस बार।
ठीक है, ये सब है। प्रश्न छः देख लीजिए, किन्हीं चार के आंसर देने हैं आपको, अलंकार के ऊपर बेस्ड हैं, देख लीजिए ये सब। प्रश्न सात आया, अब ये जो है पठित गद्यांश है, इसको देख लीजिएगा, ये उस उस चैप्टर के हैं, मेरे बचपन के दिन। ठीक, आनंद भवन में कौन आए थे, तो ये तो बहुत आसान है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बिना इस पैराग्राफ को देखे भी आप आंसर बता सकते हैं। ठीक, ये सब देख लीजिए। प्रश्न आठ, प्रश्न आठ में सालिम अली वाला है एक और लहासा की ओर का है एक। प्रश्न नौ, ये मेरे बचपन के दिन से प्रश्न दिए गए हैं, सारे आंसर देने हैं, किस समस्या को उठाया है कवि ने, और हस्ब माबुल क्या है, कवि के अनुसार भयानक क्या है, बच्चे कहाँ से गुजर रहे हैं, बच्चों की उम्र क्या करने की है। ठीक है, प्रश्न दस, ये रसखान वाले से दिया गया है, बंद द्वार की साकल कैसे खुलेगी। अब ये आता है हमारा खंड बा, इसमें आपको 25-30 शब्दों में जो प्रश्न ग्यारह है उसमें 25-30 शब्दों में किन्हीं तीन प्रश्नों के आंसर देने हैं। लहासा की यात्रा के दौरान लेखकों को लेखक को कठिनाई किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। फिर दूसरा है, इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे तो वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएँ बताएँ। और जवारा के नवाब के साथ अपने पारिवारिक संबंधों को लेकर लेखिका ने आज के संदर्भ में स्वप्न जैसा क्यों कहा है। फिर लास्ट है, किस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया। इनमें से किसी एक तीन को करना है। बारहवां देख लीजिए, इसमें भी पच्चीस तीस शब्दों में आंसर देने हैं आपको। ये जो है आपके काव्य खंड का दिया गया है सारे क्वेश्चन, इसमें भी किन्हीं तीन का आंसर देना है। पहला है, जेब टटोली कौड़ी ना पाई, पंक्ति का भाव वाक कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके कुल से होती है या कर्मों से, तर्क सहित उत्तर दीजिए। कैदी और कोकिला कविता के कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है। बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता का उद्देश्य क्या है। फिर तेरहवां प्रश्न देख लीजिए, दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं पचास साठ शब्दों में। रीढ़ की हड्डी एकांकी के माध्यम से लेखक समाज में किस तरह के परिवर्तन की आशा करता है, अपने अनुसार किस प्रकार से यह संभव हो सकता है यह बताना है। फिर मेरे संग की औरतें पाठ के आधार पर लेखिका की माँ किस की विशेषता बताएँ। फिर गा है, मृत्यु का तरल दूध किसे कहा जाता है और क्यों, इस जल प्रलय में पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए।
ठीक, फिर प्रश्न चौदह है, इसमें जो है का खा गा दिया है, इसमें से जो है किसी एक पर आपको 120 शब्दों में अनुच्छेद लिखना है। ठीक, पंद्रहवा देख लीजिए, इसमें एक लेटर लिखना है छोटे भाई को, जिसमें आपको बताना है कि योगा के जो है योगा और व्यायाम का अभ्यास करने से अभ्यास करने के लिए प्रेरित करना है। और अथवा में है, आपके शहर में सड़क पर जगह जगह गड्ढे हैं जिनसे आए दिन लोगों को दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं। इस संदर्भ में जिला अधिकारी को पत्र लिखकर अवगत कराते हुए समय समस्या के समस्या से मुक्ति दिलाने के अनुरोध कीजिए। फिर प्रश्न सोलहवां है, परोपकार सबके सबसे बड़ा धर्म है, इसमें लघु कथा लिखनी है अस्सी से सब सौ शब्दों में। फिर पर ये अथवा में दिया गया है। ठीक, सत्रहवां देख लीजिए, इसमें मोबाइल फ़ोन का पढ़ाई से ज़्यादा मोबाइल फ़ोन पर होने के विषय पर चिंता व्यक्त करते हुए अपने अध्यापक से हुई बातचीत को लगभग साठ शब्दों में संवाद के रूप में लिखना है और समीर या श्रेया का आपको नाम डाल देना है। ठीक, और अथवा में दिया गया है। ये सब था हमारा पूरा पेपर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you and bye bye.